हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। आज हम करेंगे September 2nd Week के Important Current Affairs. तो जो लोग ये चैनल पहली बार देख रहे हैं, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आप लोगों को हर एक अपडेट मिलता रहे। साथ ही साथ वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं, आप लोगों को जो एग्जाम्स है, एक्सपेक्टेड एग्जाम्स है, वो अक्टूबर में कहा गया है। और जो एक मेजर चेंजेस जो हमें देखने को मिले हैं इस बार, वो है आपके Ssc के एग्जाम्स में। इस बार जो एग्जाम का पैटर्न है वो पूरा चेंज कर दिया गया है। जल्दी मैं एक पूरी डिटेल वीडियो लेके आऊंगा, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि क्या TRIPLE S पे आपको Ssc की क्लासेस मिलेंगी। और मैं हर एक बच्चे से जो हमारे साथ जुड़ा है आपको ये रिक्वेस्ट करूंगा कि Ssc सीजीएल का फॉर्म जरूर फिल कर देना, क्योंकि बहुत सारे यहाँ पे चेंजेस जो हैं, एक पॉजिटिव चेंजेस जो हैं वो हमें देखने को मिलेंगे। तो वो मैं पूरा वीडियो में डिस्कस करूंगा। वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं, हमारा September का जो मार्केट, अ, स्केड्यूल आप लोगों के सामने है, अभी तक आप लोगों को ये जो टेस्ट है मिल चुके हैं, इनके एनालिसिस वीडियो भी आपके तक पहुंच चुके हैं। वीएलडब्ल्यू का टेस्ट आपको बहुत जल्द मिल जाएगा, कुछ इसमें हम चेंजेस कर रहे हैं, आ, जल्दी ही अपलोड हो जाएगा। आपके जो नेक्स्ट टेस्ट हैं ये आपके जल्दी ही यहाँ पे होंगे। तो अगर आप लोग ये टेस्ट देना चाहते हैं, आप लोग TRIPLE S की ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। आप लोगों को वहां पे अलग अलग टेस्ट जो है वो मिल जाएंगे, Finance अकाउंट असिस्टेंट के और JKPSI के। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो आज की, बिना ज्यादा टाइम वेस्ट किए। सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, अभी हाल ही में आ, to prepare the energy sector organisation to deal with ransomware attack. अब देखो, रैंसमवेयर अटैक न्यूज में था पहले भी, अब यहां पे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो क्या है, इंडिया ने अभी हाल ही में एक कंट्री के साथ मिलके कंडक्ट करी है रैंसमवेयर एक्सरसाइज। अभी तक आप लोग देखते आ रहे हैं जो, अ, हम लोग एक्सरसाइजेस कंडक्ट करते हैं, फिर उसमें कई बार हमारी मिलिट्री एक्सरसाइजेस होती हैं, हमारी एयरफोर्स एक्सरसाइजेस होती हैं, नेवल एक्सरसाइजेस होती हैं, लेकिन इस बार एक रैंसमवेयर एक्सरसाइज जो है वो कंडक्ट करी गई है। और टोटल यहाँ पे कितने नेशंस थे? टोटल यहाँ पे 26 नेशंस थे। लेकिन अगर हम बात करें कौन कौन मेजर यहाँ पे थे, आ, तो यहाँ पे जो कंडक्ट करवाई गई है नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल सेक्रेटरीट के द्वारा इंडिया की जो है, इन्होंने और गवर्नमेंट ऑफ यूनाइटेड किंगडम ने मिलकर, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा, एग्जाम में पूछे जाने के इसके चांसेस ज्यादा है। तो यहाँ पे ये इन्होंने शुरू किया है as a part of international counter ransomware initiative के तहत। तो यहाँ पे ये जो एक कंडक्ट करवाया गया है, इंडिया ने यहाँ पे पार्ट लिया है। अगर बात की जाए इंडिया किसके लीडरशिप के अंडर अगर हम बात करें तो किसने रिप्रेजेंट किया था, तो वो किया गया था नेशनल साइबर सिक्योरिटी कोऑर्डिनेटर ने। यहाँ पे अगर हम बात करें, यहाँ पे रिप्रेजेंट किया था इंडिया को, और गवर्नमेंट ऑफ यूके ने मिलकर यहाँ पे कंडक्ट कराई थी कोलैबोरेशन में, जिसमें टोटल 26 नेशन जो थे जिन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया था। अब यहाँ पे आपसे क्वेश्चन जो है वो पूछा जा सकता है डायरेक्ट इसी फॉर्म में, या फिर आपसे पूछा जा सकता है कि एक्सरसाइज का जो मेन एम था वो क्या था।
यहाँ पे कोशिश ये की गई थी जो एक wide spread cyber security incident है जिसमें काफी सारी ऑर्गेनाइजेशंस को अफेक्ट होता है इस रैंसमवेयर की वजह से, तो यहाँ पे मेन टारगेट था कि इन चीजों को कैसे रोका जा सके और यहाँ पे इस पूरे एक इनिशिएटिव को किया गया था जिसमें आपको याद रखना है। नेक्स्ट के ऊपर अगर हम बात करते हैं, अभी हाल ही में September 2022 में परविंद्र मैनी साइंटिफिक सेक्रेटरी जो है office of the principal scientific adviser launched a new Indian science technology and engineering facilities map, जिसको अगर हम बात करें यहाँ पे जिसका नाम क्या रखा गया है, वेस्ट। अब देखो आई स्टेम क्या है यहाँ पे, पहले तो आपको ये भी याद रखना है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी में आपसे पूछा जा सकता है। आई स्टेम की फुल फॉर्म क्या है, Indian science technology and engineering facilities map. Paper में बहुत बार पहले पूछा जाता था M stands for, T stands for, तो ये भी याद रखना। अब जो यहाँ पे ये वेस्ट जो शुरू किया गया है इसका क्या नाम है, अगर आप आपसे पूछा जाए वेस्ट है क्या, जो भी हाल ही में ये लॉन्च किया गया है, इसमें जो वेस्ट की फुल फॉर्म है, इस डब्ल्यू का तो आपको बता दूं ये वुमेन है, वेस्ट की पूरी फुल फॉर्म क्या है, ये है आपकी women in engineering science and technology. तो ये याद रखना, वेस्ट जो है ये अभी हाल ही में लॉन्च किया गया है, ये एक पूरा इनिशिएटिव लॉन्च किया गया था new Indian science technology and engineering facilities के द्वारा, जिसका नाम वेस्ट रखा गया है। तो किसने किया है ये भी याद रखना, परविंदर मैनी ने किया है, जो कि इस समय पीएसए है। आ, तो ये दो चीजें। आई स्टेम अब क्या है, अब देखो आई स्टेम जो है आपको डायरेक्ट इससे भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अब आई स्टेम ये एक नेशनल वेब पोर्टल है जिसमें हम लोग जितने भी शेयर कर सकते हैं हमारे रिसर्च इक्विपमेंट्स, फैसिलिटीज, या फिर एक ही अम्ब्रेला के नीचे आप लोगों को जितनी भी आर एंड डी यानी कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट के द्वारा जितनी भी कोलैबोरेशंस की जाती हैं, टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन जितनी भी हैं वो आपको यहाँ पे दिख जाती हैं। अब यहाँ पे पूछा जाएगा कि वेस्ट जो है, ये जो एक इनिशिएटिव लॉन्च किया गया है वेस्ट, अब ये क्या है। अब देखो वेस्ट इनिशिएटिव के तहत जो आई स्टेम प्रोवाइड करता है एक सेपरेट प्लेटफॉर्म साइंटिफिकली जो कि विमेन रिसर्चर्स के लिए होगा, साइंटिस्ट के लिए होगा या फिर जो टेक्नोलॉजिस्ट होते हैं उनके लिए होगा, ताकि वो अगर किसी में रिसर्च कर रहे हैं तो उनको यहाँ पे जो है चीजें, ये स्पेसिफिक एक बनाया गया है विमेन्स के लिए। तो ये याद रखिएगा, वेस्ट इसका नाम है, women in engineering science and technology इसका पूरी फुल फॉर्म है, दोनों चीजें पता होनी चाहिए। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी हाल ही में कौन सी ऐसी मिनिस्ट्री है जिसने रिसेंटली लॉन्च किया है इंडिया का पहला first drone prototype for human organ transportation. अब यहां पे क्वेश्चन को ध्यान से सुनिएगा, क्वेश्चन क्या है यहाँ पे, अभी हाल ही में कौन सी मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया। अब देखो यहाँ पे जब भी कभी ड्रोन की अगर हम बात करते हैं, आपका ध्यान जाता है सिविल एविएशन की तरफ। बहुत सारे हम लोगों ने देखा है कि स्पेसिफिक सेंटर्स बनाए गए हैं जो ड्रोन के लिए बनाए गए। अब ये क्वेश्चन क्यों इंपॉर्टेंट होता है, इंपॉर्टेंट बनता है, क्योंकि जो ये पहला ड्रोन का जो प्रोटोटाइप एक तैयार किया गया है ह्यूमन ऑर्गन ट्रांसपोर्टेशन के लिए, ये सिविल एविएशन ने नहीं किया है। इसीलिए याद रखना, अगर पेपर में डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है, अगर आपने नहीं पढ़ा, आप लोग इसको गलत मार्क करने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और कई बार एग्जामिनर इसी तरीके के क्वेश्चन पूछता है जिसका आंसर थोड़ा अलग हो। अब ड्रोन प्रोटोटाइप जो बनाया गया है ये लॉन्च किसने किया है, तो ये लॉन्च किया गया है road transport and highways ministry के द्वारा। तो ये चीज अब आपको याद रखनी है, ये सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे इसका यही पॉइंट होगा। मिनिस्टर कौन है इस समय इसके, इसके मिनिस्टर है नितिन गडकरी जी। इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी कहाँ पे है, इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है नागपुर में, ये याद रखिएगा। तो इन्होंने अभी हाल ही में बनाया है, किसके साथ मिलके ये ड्रोन टेक्नोलॉजी अगर बनाई है पूछा गया तो एमजीएम हेल्थ केयर है, चेन्नई बेस्ड है, इसके साथ इन्होंने बनाई है। और ये भारतमाला परियोजना के तहत ये बनाया गया है। यहाँ पे अब इसको भी याद रखना, इसमें बहुत सारे अलग अलग प्रोजेक्ट्स भी हैं जो आपके यहाँ पे आएंगे। आ, तो ये पहला याद रखिएगा, first drone prototype for human organ transportation, ये किसने किया है, तो ये ministry of road and transport, road transport and highway ministry ने किया है, ना कि सिविल एविएशन ने। सिविल एविएशन के मिनिस्टर कौन है, वो है ज्योतिरादित्य सिंधिया। तो ये भी याद रखना, इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी कहाँ है, इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी एमपी में है। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ की अगर मैं बात करूं आप लोगों से, अभी हाल ही में कौन सी स्टेट ऐसी है जिसने रिसीव करा है international travel award 2023 for best destination for culture by the Pacific Area Travel Writers Association, यानी कि PATWA के द्वारा अभी हाल ही में अवार्ड दिए हैं। किस कैटेगरी में दिए हैं, बेस्ट डेस्टिनेशन फॉर कल्चर। तो यहाँ पे किस स्टेट को मिला है, आप लोग यहाँ पे देख के इन्हें समझ चुके होंगे, ये वेस्ट बंगाल को अवार्ड मिला है। आ, तो देखो जब इस तरीके के अवार्ड्स मिलते हैं, अब ये जो PATWA है ये क्या है, ये एक अगर मैं बात करूं एफिलिएट मेंबर है किसका, United Nation World Tourism Organisation का। तो इसीलिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, कौन सी स्टेट को मिला, तो याद रखना ये वेस्ट बंगाल को मिला है, वेस्ट बंगाल की आ, को आ, मिला है ये अवार्ड। अगर इसी के साथ आपसे कभी पूछा जाए आ, कि ये जो अवार्ड है आ, इसमें बहुत सारी चीजें ऐसी हैं। अब जैसे एक और चीज याद रखना, जो दुर्गा पूजा फेस्टिवल होता है वेस्ट वेस्ट बंगाल का, दुर्गा पूजा फेस्टिवल जो हर साल ऑब्जर्व किया जाता है कोलकाता में, इसको भी ऐड किया गया है यूनेस्को की इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज लिस्ट में। ये पिछले साल किया गया था, तो ये याद रखना, आपसे ये पूछा जा सकता है यूनेस्को की इंटेंजिबल हेरिटेज लिस्ट में इसे भी ऐड किया गया है। तो ये याद रखना, यहाँ पे आपसे पूछा जा सकता है। तो ये अवार्ड मिला है किसे? वेस्ट बंगाल को। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, अभी हाल ही में किसे अपॉइंट किया गया है fifty six prime minister of United Kingdom. इसमें एक इंडियन थे जिसका नाम भी बहुत ज्यादा आ रहा था कि इन्हें बना दिया जाएगा। आ, तो देखो अभी के लिए आपको बता दूं, क्वीन एलिजाबेथ ने ही इन्हें अपॉइंट किया था। उनका अभी हाल ही में निधन हुआ है, बट इन्होंने ही किया था। किसे? तो ये किया गया था आ, लीजा ट्रस को। यहाँ पे नाम जो है वो गलत हो चुका है, लीजा ट्रस इनका नाम है, ये याद रखिएगा। क्वीन क्वीन एलिजाबेथ एलिजाबेथ सेकंड ने जो है लीजा ट्रस को किया था। बेसिकली इनका नाम एलिजाबेथ ही है, बट इन्हें जो नाम से ज्यादातर जाना जाता है वो लीजा लिज ट्रस के नाम से जाना जाता है। तो यहां भी याद रखना, दोनों ऑप्शंस में कोई भी दिखेगा। और ये कौन से प्राइम मिनिस्टर है यूके के? ये फिफ्टी सिक्स्थ प्राइम मिनिस्टर बनाए गए हैं। क्या इनसे पहले कभी यूके में फीमेल या वुमेन प्रेसिडेंट बनी है? तो बिल्कुल बनी है। ये थर्ड है, इनसे पहले दो बन चुकी हैं, उन दोनों के नाम आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। ये कौन सी पार्टी से बिलोंग करती हैं? तो देखो ये याद रखना, ये कंजर्वेटिव पार्टी से बिलोंग करती हैं, पहली चीज। अब आपको बता दूं, जो हमारे इंडिया में अभी द्रौपदी मुर्मू जी प्रेसिडेंट बनी है, क्या ये पहली प्रेसिडेंट है जो वुमेन प्रेसिडेंट है? नहीं, ये भी सेकंड है। इनसे पहले फर्स्ट कौन थी? वो थी प्रतिभा पाटिल। अब ये नाम आपको याद रखने होते हैं। अब आपको बताना है इंडिया की फर्स्ट वुमेन प्राइम मिनिस्टर कौन सी थी। अब ये इजी क्वेश्चन है, बट ये आपको इस तरीके के क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं कई बार पेपर में। फर्स्ट इन इंडिया जो आपको एक टॉपिक पे कई बार क्वेश्चंस बनते हैं, तो ये बन सकता है, तो इसीलिए याद रखना। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। अभी हाल ही में आ, सुरेश रैना जो है, इन्होंने रिटायरमेंट ले ली है। एज ये इंडिया बैट्समैन, इंडियन बैट्समैन थे, इन्होंने रिटायरमेंट ले ली है हर फॉर्म ऑफ क्रिकेट से, जिसमें आईपीएल भी आता है। तो अब यहाँ पे क्वेश्चन बनता है, किस कंट्री से इन्हें प्रेस्टिजियस अवार्ड मिला था स्पोर्ट्स आइकन का 2022 में? अब ये क्वेश्चन आपके सामने है। अभी हाल ही में इसी साल इन्हें जो अवार्ड मिला है, प्रेस्टिजियस अवार्ड है एक स्पोर्ट्स आइकन का, तो ये इन्हें किस जगह से मिला था? स्पोर्ट्स आइकन का अवार्ड इन्हें हाल ही में इसी साल 2022 में ही आ, मिला है। तो ये अवार्ड इन्हें कब मिला है और किस कंट्री से मिला है? तो ये अवार्ड इन्हें मालदीव से मिला है। अब ये चीज भी याद रखना है, क्योंकि होता क्या है, ज्यादातर यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि सुरेश रैना किस स्पोर्ट से रिलेटेड है। तो बेसिकली ये न्यूज में ऑलरेडी थे, इस वजह से ही। अब इसके अलावा अगर हम बात करें आ, क्या ये स्पोर्ट्स आइकन अवार्ड इन्हें ही मिला था? तो नहीं, इनके अलावा और भी बहुत सारे लोगों को मिला था, बट ये रिसेंट इसी साल की न्यूज है, तो आपको ये भी याद होनी चाहिए इनके रिलेटेड। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। अभी हाल ही में United Nation International Day of Clean Air for Blue Skies 2022 जो है ऑब्जर्व किया गया है अक्रॉस द ग्लोब. थीम क्या थी इसकी? तो इसकी थीम थी द एयर वी शेयर. देखो थीम्स बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है आजकल, क्योंकि एग्जामिनर ज़्यादातर आपसे थीम्स को पूछता है। अगर आपसे पूछा जाए किस दिन ये ऑब्जर्व किया जाता है, तो ये ऑब्जर्व किया जाता है हर साल सात September के दिन। सात September को मनाया जाता है। और कित अभी देखो इंपॉर्टेंट क्या होता है, ये अभी हाल ही में ये थर्ड एडिशन था, मतलब दो साल पहले ही इसको शुरू किया गया है। तो ये जो रिसेंट डेज आते हैं ना, ये इंपॉर्टेंट होते हैं, जो इनका फर्स्ट सेकंड थर्ड एडिशन भी होते हैं, तो ये कई बार आते हैं और इनमें आपको याद रखना है कि इनकी थीम क्या थी। द एयर वी शेयर यहाँ पे इसकी थीम थी। फोकस इसका मेन रहता है कि जो एयर पोल्यूशन हो रहा है उसको कम किस तरीके से किया जाए। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, अभी हाल ही में कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ऐसी है जिसने एक छाता स्कीम जो है वो लॉन्च की है ताकि जो ग्राउंड वाटर टेबल है उसको इंप्रूव किया जा सके। छाता की फुल फॉर्म भी एक है, community harnessing and harvesting rain water artificially from terrace to aquifer. अब यहाँ पे ये स्कीम जो लॉन्च की गई है ये किस स्टेट ने की है? देखो इस, इस स्कीम की टोटल जो कॉस्ट है प्रोजेक्ट की वो है दो सौ सत्तर करोड़ रुपए इन्वेस्टमेंट यहाँ पे होगी और ये किया गया है ओडिशा के द्वारा। ओडिशा गवर्नमेंट ने इसको हाल ही में किया है। इसकी फुल फॉर्म भी याद रखना, आ, वैसे तो डायरेक्ट पूछा जाएगा छाता स्कीम जो है किस आ, किस स्टेट ने की, तो ये आपको याद रखना है ओडिशा गवर्नमेंट ने इसको हाल ही में लॉन्च किया है। आ, अगर हम बात करें ओडिशा की तो इस समय इसके सीएम कौन है? इस समय इसके सीएम है नवीन पटनायक जी, ठीक है, ये भी याद रखिएगा, नवीन पटनायक इस समय सीएम है। अब यहाँ पे इस स्कीम के तहत क्या होगा, जितनी भी प्राइवेट बिल्डिंग्स हैं या गवर्नमेंट बिल्डिंग्स हैं वहां पे आ, कोशिश की जाएगी इन सब जगहों को टारगेट किया जाए और यहाँ से तीन सौ सत्तर के करीब करीब करोड़ लीटर जो वाटर है पांच साल में हार्वेस्ट करने की कोशिश की जाएगी। तो यहाँ पे एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है ये, आ, तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी हाल ही में किसने मेडल जीता है, गोल्ड मेडल जीता है Malaysian age group rapid chess championship in Kuala Lumpur Malaysia. तो देखो ये किसने अवार्ड जीता है, अभी इवेंट जीता है, तो आपको पहले बता दूं इनकी उम्र सिर्फ छह साल की है और इन्होंने ये जीता है। इनका नाम क्या है? इनका नाम है अनिष्का बियानी। अनिष्का बियानी ने ये गोल्ड मेडल जीता है Malaysian age group rapid chess championship में। अब यहाँ पे क्या है, देखो एक तो ये बहुत छोटे है, दूसरा ये विमेन है, तो ये डायरेक्ट पूछा जा सकता है कि कौन सी स्पोर्ट्स से रिलेटेड है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, एग्जामिनर आपको ये क्वेश्चन पूछ सकता है, तो याद रखना। और ये अंडर सेवन प्लेयर्स में जो आता है अभी उन उसमें भी क्वालिफाई कर चुके हैं जो रैपिड चेस टूर्नामेंट होगी, तो ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। अभी हाल ही में पद्म अवार्डी रामचंद्र मांझी जी, इनका रिसेंटली निधन हो गया है। आपसे पेपर में पूछा जाएगा कि ये किस फील्ड से रिलेटेड है। देखो जितनी भी ऑबिचुअरीज होती हैं, जितने भी निधन होते हैं, क्वेश्चन ज्यादातर यहाँ पे इसी तरीके से बनते हैं कि कौन किस फील्ड से रिलेटेड था। और ऑबिचुअरीज, मैं अगर अपनी पर्सनल बात करूं, मुझे खुद बहुत डिफिकल्ट लगता था ये याद रखना कि कौन किस फील्ड से रिलेटेड है। तो बेस्ट मैं आपको यही बताऊंगा कि जब कभी भी आपको कोई भी एक ऑबिचुअरीज दिखती है या किसी भी तरीके के किसी का निधन होता है, आप एक बार इसे गूगल पे सर्च करें, आपको खुद ब खुद चीज़ें दिमाग में रह जाएंगी। आप उनकी विकीपीडिया में उनके बारे में थोड़ा सा पढ़ लें, आपको ये चीज़ें हो जाएंगी। अब ये किस फील्ड से रिलेटेड थे तो मैं आपको बता दूं, ये basically Bhojpuri folk dance exponent थे, महारथी थे उसके। तो इनका यहाँ पे निधन हुआ था। अगर हम बात करें जो भोजपुरी की, तो वहाँ पे इन्होंने काफ़ी काम किया है, तो इसीलिए इन्हें ये अवार्ड भी मिला था। किस चीज़ के लिए मिला था, तो इनका एक फेमस फोक डांस था जिसका नाम था लौंडा नाच, तो ये भी याद रखिएगा, ये इसने इस चीज़ के लिए यहाँ पे मिला था। तो ये किस फील्ड से रिलेटेड थे, अगर आपसे पूछा जाएगा एग्जाम में कि इन्हें किस चीज़ के लिए पद्मा अवार्ड मिला था, तो ये आपको बताना है आप कमेंट बॉक्स में। अब यहाँ से आप लोगों को देखो कई बार क्या होता है, मैं आपको इतना बता देता हूँ, मैंने आपको बता दिया कि फोक डांसर्स थे। अब आप लोग बताओ ये किस फील्ड से रिलेटेड हुए, तो ये आर्ट फील्ड से रिलेटेड थे, तो ये याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट पे आते हैं, इंटरनेशनल लिटरेसी डे हर साल ऑब्जर्व किया जाता है किस दिन पे? तो देखो जो हर साल 8 September आता है इसे हम लोग ऑब्जर्व करते हैं इंटरनेशनल लिटरेसी डे के रूप में। इसकी थीम क्या थी? इसकी थीम थी ट्रांसफॉर्मिंग लिटरेसी लर्निंग स्पेसेस। तो यहाँ पे ये याद रखना, ये डे कौन ऑब्जर्व करता है, किसके द्वारा मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है यूनेस्को के द्वारा। ठीक है, यूनेस्को के द्वारा इसको हर साल मनाया जाता है ताकि जितनी भी अवेयरनेस है मेन लिटरेसी को लेके उसको लोगों तक पहुंचाया जाए, ह्यूमन राइट्स जो भी हैं और ये सब चीज़ें जो एक क्वालिटी इंश्योर करती है equitable inclusive education for all the individuals around the globe. तो इसके लिए ये चीज़ें जो है ये ऑब्जर्व की जाती है। इंटरनेशनल लिटरेसी डे पे क्वेश्चन पहले भी बने हैं, तो ये याद रखना। नेक्स्ट पे आते हैं, हाल ही में कौन सी ऐसी इंडियन कंपनी है जिसने फर्स्ट पेटेंट अपना किया है for the design and manufacturing of single piece 3D print printed rocket engine, जिसका नाम क्या है, अग्निलेट। तो अभी हाल ही में आ, किस कंपनी ने किया है? देखो अब अग्निलेट है, याद ही अगर रखना है हमें पेपर में तो याद रखना अग्निलेट को किसने किया है, अग्निकुल ने। अग्निकुल कॉस्मोस ने अभी हाल ही में ये किया है, पेटेंट रजिस्टर करवाया है single piece 3D printed rocket engine के लिए। तो ये याद रखना, जो आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं इनके फाउंडर हैं, तो दोनों का नाम याद रखने की जरूरत नहीं है, आपको बस ये याद रखना है कि किसने इसको किया है। तो कौन सी इंडियन कंपनी है, ये है अग्निकुल कॉस्मोस। अब आप लोगों के लिए एक होमवर्क है थोड़ा सा अलग से। देखो इसरो गवर्नमेंट ओन हमारी क्या आती है, जो स्पेस एजेंसी है उसका नाम है, लेकिन आप लोगों के लिए होमवर्क क्या है, किसी एक इंडियन प्राइवेट स्पेस एजेंसी का नाम लिख के बताओ। अभी रिसेंटली दो तीन न्यूज में थी, आप अगर न्यूज भी साथ में लिख लेंगे तो बहुत अच्छी बात होगी आप, लेकिन मुझे नाम लिख के बताना प्राइवेट का। देखते हैं कितने बच्चे ऐसे जो लिख के बता सकते हैं इसका आंसर। अभी रिसेंटली इसरो के ही कुछ साइंटिस्ट ने मिलकर उसको बनाया है। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी हाल ही में कौन सी कंट्री ऐसी है जिसने एडमिरल सुनील लांबा, लांबा जी को रिसेंटली पिंगेट जासा गेमिलैंग, यानी कि एक मेरिटोरियस सर्विस मेडल होता है मिलिट्री का, वो दिया है। तो किस कंट्री ने यहाँ पे ये अवार्ड जो है, ये मेडल जो है, ये सुनील लांबा जी को दिया है? तो आपको बता दूं ये अवार्ड किसके द्वारा दिया गया है ये मेडल, तो ये दिया गया है सिंगापुर के द्वारा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है ये, जब आपकी इंडियन मिलिट्री के या इंडियन नेवी के अगर हम बात करें, इतने बड़े फॉर्मर नेवल नेवी चीफ थे ये। आप लोगों के लिए होमवर्क अब ये है कि आपको बताना है कि करंटली हमारे नेवल चीफ कौन है। नेवल चीफ का नाम कमेंट बॉक्स में लिख के बताना। इन्हें ये अवार्ड दिया गया है, तो ये याद रखना, पिंगट जासा गेमिलैंग, ठीक है, ये अवार्ड है, ये मेरिटोरियस सर्विस मेडल दिया जाता है, सिंगापुर में मिला है ये। हमारे यहाँ के जो नेवल चीफ थे, कौन से नंबर पे थे ये, कौन से कौन से में नेवल चीफ थे, तो ट्वेंटी थर्ड नेवल चीफ थे ये इंडिया के, तो ये भी याद रखना। अब सिंगापुर के साथ अगर हम बात करें, हम लोग मैरीटाइम एक्सरसाइज भी एक्सरसाइज भी करते हैं। एक एक्सरसाइज हम लोग सिंगापुर, थाईलैंड और इंडिया मिलकर करता है, उसका नाम क्या है, उसका नाम है सिटमैक्स, ठीक है, Singapore India Thailand military exercise, तो ये भी याद है, मैरीटाइम एक्सरसाइज, सॉरी एम से यहाँ पे कई बार गलती मत कर देना, ये मिलिट्री नहीं, ये मैरीटाइम एक्सरसाइज है, तो ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी हाल ही में आ, किसे अवार्ड मिला है क्रिएटिव आर्ट्स एमए अवार्ड्स 2022, ये सेवेंटी फोर्थ एमए में दिया गया है आउटस्टैंडिंग नरेटर कैटेगरी में। आमतौर पे एमए अवार्ड्स बहुत सारी कैटेगरीज में दिए जाते हैं, लेकिन ये पर्टिकुलर जो अवार्ड है ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि ये फॉर्मर प्रेसिडेंट जो थे यूनाइटेड स्टेट्स के बराक ओबामा, उन्हें मिला है, तो ये याद रखना। अब आपको यहाँ पे ये भी याद रखना है कि इन्हें किस कैटेगरी में ये अवार्ड दिया गया है। और इनका जो मेन अवार्ड है, इनकी एक नेटफ्लिक्स पे सीरीज आई थी, क्या नाम था उसका, our our great national parks a world of wonder, तो ये याद रखना। इसके लिए बराक ओबामा को ये अवार्ड दिया गया है। अवार्ड्स में अभी आप लोगों का जैसे ही अक्टूबर आएगा आप लोगों को अवार्ड्स की लाइन मिल जाएगी, यहाँ पे नोबेल प्राइजेस वगैरह सब मिलना शुरू हो जाएंगे, तो वो याद रखने पड़ेंगे कि किसको किस फील्ड में मिला है, क्योंकि एक क्वेश्चन श्योर शॉट आपको वहां से देखने को मिलता है। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी हाल ही में जो आप लोगों के सामने है, कौन सी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसने ज्वाइंटली लॉन्च करा है इंडिया का पहला इलेक्ट्रिक फ्रेट प्लेटफॉर्म, जिसका नाम है electric freight accelerator for sustainable transport India, यानी कि ई फास्ट इंडिया। देखो ये जो जितनी भी शॉर्ट फॉर्म, ये जितने भी नाम है ना, इन सब के पीछे एक फुल फॉर्म है, इनके पीछे एक पूरा आप लोगों को दिखता है। अब जैसे ई फास्ट क्या है, electric freight accelerator for sustainable transport, तो ये जो है ये किस ऑर्गेनाइजेशन ने रिसेंटली लॉन्च किया है, तो देखो ये दो ने मिलके किया है। इसमें पहली आ जाती है आपकी नीति आयोग, ठीक है, दूसरी आपकी आ जाती है world resource institute W R I India. तो यहाँ पे अगर पूछा जाए किसने किया है तो ये किया गया है बोथ वन एंड टू ने। तो ये याद रखना, पहली ऐसी है तो ये आपसे पूछा जा सकता है। अब ई फास्ट इंडिया प्लेटफॉर्म होगा क्या, यहाँ पे जो ये शुरू किया गया है ताकि जितनी भी स्केलेबल पायलट्स होते हैं या फिर सजेस्ट कर सकते हैं हमें पॉलिसीज जिसके तहत एक्सेलरेट कर सकते हैं हम लोग इलेक्ट्रिफिकेशन को इंडिया में इस पर्टिकुलर फील्ड में, तो ये याद रखिएगा आप लोग, ये पूछा जा सकता है। एक और होमवर्क लिख लीजिए, नीति आयोग के इस समय सीईओ कौन है? मैंने लास्ट टाइम भी पूछा था, बहुत कम बच्चों ने इसका आंसर दिया था। कमेंट बॉक्स में क्या लिख के बताना नीति आयोग के इस समय सीईओ कौन है। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी हाल ही में कौन सी स्टेट ऐसी है जिसने रिसेंटली लॉन्च करा है Indira Gandhi urban employment scheme. Indira Gandhi urban employment scheme अब है क्या, इसके तहत 100 दिन की एम्प्लॉयमेंट ऑफर की जाएगी per year to families in urban areas. अब देखो यहाँ पे अगर आपको इसका गेस करना है, मैं आपको दो तरीके बताऊंगा। अब नाम क्या है, इंदिरा गांधी। ऑब्वियसली जिस जगह में भी बीजेपी रूल्ड स्टेट है वो ये करेगी नहीं। ऑप्शनल अप्रोच पे जाओगे, तीन ऑप्शन आपके ऐसे कट जाएंगे, राजस्थान इसका सही आंसर है। अगर एग्जाम में भी अगर इस तरीके के क्वेश्चन बनते हैं तो याद रखना वही जगह करेगी जहां पे कांग्रेस की सरकार है। जहां पे कांग्रेस की सरकार नहीं है वो कभी इस नाम से स्कीम मतलब कर सकती है, लेकिन चांसेस बहुत कम है। तो यहाँ पे याद रखना राजस्थान ने इसको भी हाल ही में लॉन्च किया है और 800 करोड़ रुपए इस स्कीम के लिए अलॉट किए गए हैं, जो कि एक बहुत बड़ी अमाउंट है। और ये सीएम ने ऑलरेडी इनके स्टेट बजट बजट में ऑलरेडी मेंशन कर दिया गया था। तो नेक्स्ट पे आते हैं, आ, अभी हाल ही में किसने लॉन्च करा है प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान to reinvigorate the mission of tuberculosis elimination from India by 2025। देखो टीबी के ऊपर दो क्वेश्चंस आपके बनते हैं। पहला, हमारी डेडलाइन कब तक है कि हमें कब तक टीबी को खत्म करना है। 2025 तक टारगेट रखा गया है कि टीबी को हम लोग खत्म कर देंगे। दूसरी चीज, पहली डिस्ट्रिक्ट कौन सी थी जिसने टीबी, जिसको टीबी फ्री कर दिया गया है, बोला गया है, वो है जम्मू कश्मीर की कुलगाम। ठीक है, पहली स्टेट या यूटी कौन सी है, यूटी में अगर हम बात करें वो है लक्षद्वीप। तो ये तीन चार चीजें क्या है ये पूछी जाती हैं, क्योंकि टीबी को लेकर हम लोग बहुत ज्यादा काम कर रहे हैं कि इसको खत्म करना है इंडिया से। अब बात आती है कि किसने इसको वापस से शुरुआत की या फिर इसको वापस से और ज्यादा तेजी से काम करने की बात की गई है, तो ये किया गया है पर हमारी प्रेसिडेंट के द्वारा, यानी कि द्रौपदी मुर्मू के द्वारा। मैंने अभी आपको बताया। और याद रखना ये पहली ट्राइबल एरिया से बिलोंग करने वाली है जो कि प्रेसिडेंट बनी है। फीमेल या वुमेन सेकंड है, बट ट्राइबल एरिया से पहली है। ठीक है, तो यहां पर ये चीज याद रखना। अब ऑब्जेक्टिव आप लोगों को पता है टीबी मुक्त के क्या होंगे, ताकि जितने भी पेशेंट हैं उनको एक सपोर्ट मिल सके, ताकि उनकी इंप्रूवमेंट हो सके, जितनी भी उनकी ट्रीटमेंट चल रही है, ताकि जो पेशेंट्स हैं इन जितने भी हैं उनको एक साथ लेके कोशिश की गई है कि इसको जल्दी से किया जाए। अब एक और है, यहाँ पे इन्होंने एक और इवेंट जो है वो शुरू किया था इसी के दौरान, जिसका नाम है निक्षय। अब ये याद रखिएगा, निक्षय डिजिटल पोर्टल एक लॉन्च किया गया है, निक्षय 2.0 है वैसे, ताकि यही कम्युनिटी सपोर्ट दी जा सके जितने भी पर्सन है उन टीबी के साथ। और अभी तक अगर बात की जाए जो निक्षय पोर्टल है या निक्षय पोर्टल में अप्रोक्सीमेट 5 लाख टीबी पेशेंट्स ऐसे हैं जो रजिस्टर करवा चुके हैं, ठीक है। तो ये चीजें थोड़ी सी याद रखना ताकि आपको याद रहे, बट ये याद रखना कि हमारा मिशन कब तक का है, कि कब तक हमें ये खत्म करना है, और जितने भी मिशन इंडिया एक लेके चलता है उसको याद रखना। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है। अभी हाल ही में एक ज्वाइंट एक्सरसाइज की गई है। अब ये ज्वाइंट एक्सरसाइज किस किस के बीच में की है? देखो, जरूरी नहीं है कि हम लोग हमेशा दूसरी कंट्रीज के साथ ही मिलिट्री एक्सरसाइजेस करें। कई बार ये मिलिट्री एक्सरसाइजेस जो हमारी होती हैं आपस में भी होती हैं। जैसे इस बार ये जो एक्सरसाइज थी ये की गई है इंडियन आर्मी ने किसके साथ? इंडियन एयरफोर्स के साथ, ठीक है। अब इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स ने एक जो ज्वाइंट एक्सरसाइज करी है, इसका नाम क्या है? इसका नाम भी याद रखना, गगन स्ट्राइक। गगन स्ट्राइक जो है ये कहां पे की गई है? तो ये की गई है पंजाब में। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। आ, ये आ, जो एक्सरसाइज है ये चार पार्ट्स में की गई है, अलग अलग चार दिन चली थी, पंजाब में हुई थी और जो अंबाला आता है हरियाणा बॉर्डर पंजाब बॉर्डर में, वहां पे कंडक्ट करवाई गई थी। बट आपको इनका नाम याद रखना है, पेपर में डायरेक्ट पूछा जा सकता है इंडियन एयरफोर्स और इंडियन आर्मी ने मिलकर कौन सी जो भी एक ज्वाइंट एक्सरसाइज की है उसका नाम क्या था, तो उसका नाम था गगन स्ट्राइक। ज्यादा डिफिकल्ट करना चाहेगा एग्जामिनर तो पूछेगा कहां पे इसको कंडक्ट करवाया गया था, ठीक है। तो ये दोनों चीजें आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी हाल ही में जो मिलिट्री कैंप है किट्टी किबीथू, अब ये मिलिट्री नाम भी याद रखना, ये जो कैंप है किबीथू अरुणाचल प्रदेश का है और 22 किलोमीटर स्ट्रेच है जो है आता है वेलोंग से लेके कित्तीबू तक, उसका नाम किसके नाम पे रख दिया गया है? अब ये क्वेश्चन याद रखना। अब जो ये एक स्ट्रेच है पूरा, ये किसके नाम पे रख दिया गया है? तो ये रख दिया गया है जनरल बिपिन रावत जी के नाम के ऊपर। जनरल बिपिन रावत जी कौन थे अगर पूछा जाएगा, याद रखना ये इंडिया के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे, ठीक है, ये याद रखना, यानी कि जो तीनों फोर्सेस के हेड थे। वैसे अगर पूछा जाए कौन हेड होता है या इन तीनों फोर्सेस का, तो वो आते हैं हमारे प्रेसिडेंट। बट ये एक नई पोस्ट बनाई गई थी, पहली बार किसे अपॉइंट किया गया था? जनरल बिपिन रावत को। लेकिन एक क्रैश के दौरान इनका निधन हो गया था। बट अब यहां पे ये याद रखना कि किस मिलिट्री कैंप का, यानी कि एक 22 किलोमीटर का एक रोड स्ट्रेच है, इस पूरे का नाम किसके नाम पर रख दिया गया है? ये रख दिया गया है बिपिन रावत के नाम पे। वैसे ही अगर मैं बात करूं, एक हमारे गुलमर्ग में मिलिट्री फायरिंग रेंज है जिसका नाम किसके नाम पर रख दिया गया है? जिसका नाम विद्या बालन के नाम पर रख दिया गया है। ये भी याद रखना, इंडियन आर्मी के द्वारा ये किया गया था।
आ, तो ये याद रखना आप लोग, एग्जाम में ये चीजें पूछी जाती है। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की अगर मैं बात करूं, अभी हाल ही में मणिपुर में एक फेस्टिवल मनाया गया है, फिफ्टियथ ऑल मणिपुर शुमांग लीला फेस्टिवल। आ, ये कहाँ पे सेलिब्रेट किया गया? देखो तो ऑब्वियस है, अगर पूछा जाएगा कि मणिपुर का था तो कैपिटल में होगा, इम्फाल में इसको किया गया है। दूसरी चीज, आपको इसका नाम भी याद रखना है। एग्जाम में हम लोगों ने देखा था कुछ फेस्टिवल पे क्वेश्चंस बने थे, जो भी सीबीटी एग्जाम जनवरी में हुए थे Junior Assistant के, उसमें बने थे। आपको डायरेक्ट पूछा जा सकता है कि शुमांग लीला कहाँ का फेस्टिवल है। अब मैं क्या देखता हूँ, बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, जो भी फेस्टिवल्स होते हैं जिस जिस स्टेट के, वो याद करना शुरू कर देते हैं कि हाँ यार वहाँ पे पूछा था तो, तो ऐसा नहीं होता। जो Current Affairs में होता है वही आपको ज़्यादातर पेपर में देखने को मिलता है, उसी पर थोड़ा सा स्ट्रेस रखना, याद रखना, आपको पूछा जाएगा। आ, तो ये जो शुमांग लीला फेस्टिवल है ये कहाँ पे मनाया जाता है? ये मणिपुर का फेस्टिवल है। कहाँ पे मनाया गया था एग्जैक्ट जगह? तो ये मनाया गया था इम्फाल में, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी हाल ही में कौन सी ऐसी स्टेट ड्यूटी पुलिस फोर्स है जिसने रिसेंटली पहली पुलिस फोर्स बनी है इंडिया की to make collection of forensic evidence mandatory. अब यहां पे देखो ये क्या है, फॉरेंसिक प्रोब जितनी भी होती हैं उनके जितने भी एविडेंसेस होते हैं उसको मैंडेटरी कर दिया है। फॉरेंसिक प्रोब को बेसिकली मैंडेटरी कर दिया है हर एक उसमें। तो किसने किया गया है यहाँ पे? ये किया गया है दिल्ली के द्वारा। दिल्ली ने अभी हाल ही में आ, ये किया है और ये पहली पुलिस फोर्स बन चुकी है इंडिया की जिसने कहा है कि जितने भी फॉरेंसिक एविडेंस होते हैं क्राइम पनिशेबल जो कि छः साल तक वहां पे आ, उनको स्टोर करके रखा जाए to boost the conviction rate and integrate the criminal justice system with forensic science investigation. तो यहाँ पे मेन एम है, तो ये याद रखिएगा। अब दिल्ली की जो पुलिस आती है क्या वो दिल्ली गवर्नमेंट के अंडर आती है? तो नहीं, किसके अंडर आती है? वो आती है सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर, यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर ही ये काम करती है। तो ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, ये डे काफी इंपॉर्टेंट है और ये डे बहुत बार पेपर में पूछा जा चुका है। वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे हर साल 10 सितंबर को मनाया जाता है। इसको थीम क्या थी वो भी आप लोग याद रखना, क्रिएटिंग होप थ्रू एक्शन, जो बहुत इंपॉर्टेंट है ना। जैसे कि ये बहुत बार पेपर में एग्जैक्ट डेट पूछी जा चुकी है, तो इस बार चांसेस होते हैं कि अगर आएगा तो हो सकता है कि थीम पे पूछा जाए। तो थीम क्या थी इसकी? तो थीम थी इसकी क्रिएटिंग होप थ्रू एक्शन। तो यहाँ पे याद रखना आ, ये जो थीम है ये इस साल की नहीं है, ये 2021 से लेके 2023 तक आपकी यही थीम रहेगी। तो जो 2-3 साल की थीम होती है तो उसको तो याद रखना ही है। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग।
प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना जो कि ministry of fishery, animal husbandry और डेयरिंग के अंडर आती है, इसको कितने साल हो चुके हैं? 10 September को ये शुरू की गई है। तो आपको बता दूं इसका अभी सेकेंड ईयर एनिवर्सरी है, लास्ट ईयर ही इसको शुरू किया गया था। अब यहाँ पे क्या है, ये जो मत्स्य संपदा योजना है, यहाँ पे पहला क्वेश्चन बनता है कि ये किस मिनिस्ट्री के अंदर आती है, तो ये आती है ministry of fishery, animal husbandry और डेयरिंग के अंदर ये काम करती है। आ, इसके अलावा अगर हम बात करें जो हमारी डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीज है वो इसको पूरा संचालन इसका देखती है। तो यहाँ पे दो चीजें याद रखना, <coughs> सॉरी, तो ये आपको याद रखनी है दो चीजें। अब ये क्या है बेसिकली, तो जो आप लोगों ने ब्लू रेवोल्यूशन सुना होगा आ, इंडिया का, तो ताकि जितना भी फिशरीज सेक्टर है उसको एक सस्टेनेबल और रिस्पॉन्सिबल मैनर में इसको डेवलप किया जाए, तो इसीलिए यहाँ पे फिशिंग सेक्टर में आ, ये लाया गया है। और इनक्रेडिबल ग्रोथ जो है अप्रोक्सीमेट 15% की ग्रोथ देखी गई है पिछले साल में। अगर पूछा जाएगा कि मिनिस्ट्री ऑफ फिशरीज के मिनिस्टर कौन है, तो यहाँ पे आपको बता दें इनका नाम है परसोत्तम रूपाला जी। कॉन्स्टिट्यूएंसी पूछी जाएगी तो कहाँ पे है, गुजरात में इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है, ये भी याद रखना। तो ये दो चीजें आपको पूछी जा सकती है। अभी दूसरा ही एडिशन है तो ये याद रखिएगा कि कौन सा है। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी हाल ही में कौन सा ऐसा बैंक है जिसने recently became the first bank in India to issue electronic bank guarantee EBG। Paper में डायरेक्ट पूछा जाएगा कि ईबीजी की फुल फॉर्म क्या है, वहां पे electronic bank guard, electronic bank guarantee, इस तरीके से ऑप्शन दे दिए जाएंगे। आ, तो कौन सा ऐसा बैंक है जिसने किया है, तो ये किया गया है एचडीएफसी के द्वारा। एचडीएफसी ने भी हाल ही में ये लॉन्च किया है, किसके साथ मिलके, तो इन्होंने किया है एनईएसएल के, यानी कि national e governance services limited के साथ मिलके हाल ही में इन्होंने लॉन्च किया है। अब इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी का क्या मतलब हुआ, अब क्यों ये लॉन्च किया गया है, ताकि जितने भी लेंथी पेपर बेस्ड प्रोसीजर होता था उसको खत्म किया जा सके, फास्टर करने के लिए प्रोसेस को, इंस्टेंट डिलीवरी के लिए, इंस्टेंट वेरिफिकेशन, बेटर सिक्योरिटी, तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रख के इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी जो है वो लॉन्च की गई है। तो ये चीज़ याद रखना, ये आपसे पूछा जा सकता है। बैंक गारंटी, अब बहुत सारे बच्चे सोचेंगे कि होता क्या है, बैंकिंग एग्जाम्स की जो तैयारी कर रहे हैं आप लोगों को ये पता होना चाहिए। बैंक गारंटी एक रेफर किया जाता है एक प्रॉमिस को के तौर पे, या कि अगर मैं बात करूं जो बैंक देता है या फिर कोई अदर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होगा वो देता है एक बॉरोअर को, अगर वो फेल हो जाता है पे करने के लिए लोन को, तो बैंक या फिर जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है वो उस लॉस को ध्यान रखेगा। मान लीजिए सपोज एक एग्जांपल के तौर पर बताता हूं, एक बैंक है, वो बैंक गारंटी देता है किसी एक कस्टमर को या फिर किसी एक बॉरोअर को कि अगर आप इसमें इन्वेस्ट करते हैं या जो भी आप लोग जिस भी बिजनेस को कर रहे हैं, अगर मान लीजिए आपको लॉस होता है तो बैंक उसकी गारंटी के तौर पे आपको करेगा। तो ये बैंक गारंटी लेता है, will take care of the losses. तो ये याद रखना, बैंक गारंटी हर किसी को ये मिलती नहीं है, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग, In which state Reliance Industries Limited is set to build India's first and one of the world's largest carbon fiber plant by 2025? इसको मार्क कर देना, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट। पहला क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन है जो बना रहा है कि इंडिया का largest carbon fire fibre plant, तो ये बनाया जा रहा है रिलायंस इंडस्ट्री के द्वारा। दूसरी चीज कहाँ पे बनाया जा रहा है, तो ये बनाया जा रहा है गुजरात में। दोनों पॉइंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। गुजरात में एग्जैक्ट जगह कहाँ है, हजीरा जगह है, वहां पे ये बनाया जा रहा है, तो ये याद रखना। और कब तक कंप्लीट होने की बात की गई है, 2025 तक ये कहा गया है कि कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। ये क्वेश्चन भी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा स्पोर्ट्स कैटेगरी के लिए, अगर आपको क्वेश्चन बनता है तो। रीजन क्या है, अभी हाल ही में कौन से ऐसे पहले इंडियन बने हैं जिन्होंने फॉर्मूला टू रेस जो है वो जीती है मॉन्जा इटालियन ग्रां प्री में। तो देखो जो ये रेस जीती है, एफ वन रेस आप लोगों ने सुनी होगी, एक एफ टू रेस है ये, किसने जीती है ये, इंडिया से कौन से हैं, तो ये जीती गई है जिहान दारूवाला के द्वारा। अब पहली चीज आती है पेपर में पूछा जाएगा स्पोर्ट्स क्या है, याद रखना ये F one F two racer जो भी आपको ऑप्शन दिखेगा फार्मूला टू रेसर है, पहली चीज। दूसरी चीज आपसे पूछा जा सकता है कि किसकी तरफ से खेलते हैं, तो ये खेलते हैं रेड बुल की तरफ से, आपको यहाँ पे दिख भी रहा होगा, रेड बुल की तरफ से ये खेलते हैं और इन्होंने जीता है एफ टू रेस में। यहाँ पे कहाँ पे, इटालियन ग्रां प्री मॉन्जा में इन्होंने ये जीता है। तो ये दोनों चीजें आप लोग याद रखिएगा, ये पूछी जा सकती है क्योंकि इन स्पोर्ट्स में इंडिया इतना एक्टिव नहीं है, बहुत कम लोग हैं जो इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, लेकिन जब इसमें इंडिया जीतता है तो ये चीजें आप याद रखना। अब आपको बता दूं, नेशनल जेवलिन डे हम लोग हर साल ऑब्जर्व करते हैं, कब, जब नीरज चोपड़ा ने गोल्ड मेडल जीता था। अब आपको बताना है वो किस अगस्त को हम लोग करते हैं, 6 अगस्त, 7 अगस्त, 8 अगस्त, 9 अगस्त। अब आपके लिए ये एक होमवर्क है, कमेंट बॉक्स में लिख के बताना, क्योंकि पता सबको है, याद सबको है, देखते हैं कितने बच्चे इसका आंसर सही मार्क करते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, बिरजू शाह पहले इंडियन बने हैं जिन्होंने मेडल जीते हैं both Asian and Commonwealth Games में, इनका हाल ही में निधन हो गया है। ये किस स्पोर्ट से रिलेटेड है? जो बिरजू शाह थे जिनका भी हाल ही में निधन हो चुका है, ये बॉक्सर थे, ये बॉक्सिंग स्पोर्ट से रिलेटेड है, इनका अभी हाल ही में निधन हो चुका है। इन्होंने दोनों एशियन और कॉमनवेल्थ में मेडल जीते थे, तो ये आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट पे आते हैं, ये क्वेश्चन भी आप लोगों का मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी में आता है। अभी हाल ही में एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च की गई है जम्मू कश्मीर यूटी के द्वारा to make an easy way to use networks to facilitate the common people. तो इसका नाम क्या रखा गया है? इसका नाम रखा गया है जेके ई कॉप। तो ये जो है ये लॉन्च की गई है ऐप को, इसको पहले भी एक इसको जो लॉन्च किया गया है ताकि एक इजी वे से यूज कर सके नेटवर्क्स को जितने भी कॉमन पीपल हैं। और यहाँ पे ये चीज़ आप लोग पहली चीज़ याद रखिएगा ताकि जो एप्लीकेशन है ये इनेबल कर देगी people to use a host of services ranging from Registering a complaint to downloading a copy of an FIR, यानी कि आप लोग इस पे एक ही जगह पे इस एक ही ऐप में आपको हर एक सोल्यूशन जो है वो मिल जाएगा पुलिस रिलेटेड प्रॉब्लम्स के रिलेटेड, ताकि अगर आपको कोई वायलेशन को रिपोर्ट करना है, आपको हाईवेज का स्टेटस चेक करना है, आपको इमरजेंसी हेल्प चाहिए, तो वो सब आपको इस एक पर्टिकुलर ऐप में मिल जाएगा। तो नाम याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट पे आते हैं, अभी हाल ही में जिमेक्स 2022 जो अभी हम लोगों ने की है बे ऑफ बंगाल में, ये जो एक्सरसाइज है ये किस किस ने की है? देखो जिमेक्स जो है इंडिया जापान के साथ करता है। अब यहाँ पे आपको बता दूं, जब September अक्टूबर आने लगता है तो मेजर करंट अफेयर्स आपके ये बनते हैं। अब जीआई इंडेक्स आपके आएंगे, आपके मिलिट्री एक्सरसाइजेस होंगी, आपके यहाँ पे सॉरी जीआई टैग आपके मिलेंगे, आपको ग्लोबल इंडेक्सेस आपके आना शुरू हो जाएंगे, आपके नोबेल प्राइजेस, आपके जो अवार्ड्स हैं इस साल के वो मिलना शुरू हो जाते हैं इस क्वार्टर में। तो ये आपको बता दूं, ये सब चीजें आपसे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पूछी जाती है। जब जब आपके नए आने शुरू हो जाएंगे आप पुरानों को भूलना शुरू कर देना। मैं आपको एक कंपाइल्ड वे में एग्जाम से पहले सारे करवा दूंगा। नेक्स्ट पे आते हैं, which country will hold the G twenty presidency for one year starting from December 2022। हाँ, तो कौन सी कंट्री है जो कि यहाँ पे प्रेसिडेंसी जिसको मिलेगी जी ट्वेंटी की? तो देखो ये किसको मिलेगी एक साल के लिए, तो ये मिलेगी इंडिया को। अब यहाँ पे ये चीज याद रखना, आ, सारी जितनी भी मीटिंग्स होंगी वो क्रॉस हमारी ही कंट्री में होंगी। तो यहाँ पे आ, टोटल अगर पूछा जाए मेंबर्स कितने हैं, तो टोटल मेंबर्स 20 हैं, जिसमें 19 कंट्रीज हैं और ट्वेंटियथ आ जाता है आपका यूरोपियन यूनियन। ठीक है, तो ये चीज याद रखना, इंडिया को यहाँ पे प्रेसिडेंटशिप जो है वो मिली है, जो कि दिसंबर 2022 से शुरू होकर जाएगी अगले 2023 तक। तो यहाँ पे ये थे हमारे इस महीने के दूसरे हफ्ते के important current affairs. I hope आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को ये लेक्चर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिएगा। और अगर आप लोगों ने Ssc की तैयारी करनी है तो एक बार कमेंट बॉक्स में लिख के बता देना, तो हम लोग उसके लिए एक आपके लिए एक मेजर नया पूरा प्लान लेके आएंगे। फिलहाल जो आपकी क्लासेस और टेस्ट चल रहे हैं आप लोग इसको जरूर अटेम्प्ट करें। इनके एनालिसिस वीडियो आपको मिल चुके हैं, इसका आपको कल मिलेगा, और ये टेस्ट भी आपको मिल चुके हैं, आप लोग इनको अटेम्प्ट करें। Mock Test 4 पे तभी जाना जब आप आपकी रिवीजन जो है वो पूरी हो जाएगी। Okay guys, bye bye, take care, all the best. मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। अभी के लिए दीजिए इजाजत। Have a nice day, see you soon, bye bye, take care.